हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो भाई आज हम पढ़ने वाले हैं KMP algorithm के बारे में। अगर मैं बात करूं इस एल्गोरिथम की तो ये one of the hardest algorithm है पूरे डीएसए में। जी हाँ, ये मुझे काफी टफ लगा था जब मैंने इसको पहली बार पढ़ा था। अब आप में से कुछ बच्चे घबरा गए होंगे कि भैया फिर हमारी समझ कैसे आएगा। तो अगर आप आज की वीडियो में लास्ट तक बैठे रहते हैं तो आपको KMP algorithm अच्छे से समझ आ जाएगा। तो जो ये एल्गोरिथम है इसको हमने दो पार्ट में बांटा है। फर्स्ट पार्ट आ जाएगा और सेकंड पार्ट कल आएगा। और ये इतना इंटरेस्टिंग एल्गोरिथम है, ये आपके दिमाग के पुर्जे खोल सकता है, इतना अच्छा एल्गोरिथम है। अब ये मत समझना कि अगर हार्ड है तो इसका जो लाइन ऑफ code होंगे बहुत ही बड़ा होगा, नहीं, 10 से 12 लाइन का पूरा code है, उसमें ये पूरा सॉल्व हो जाता है। मेन पार्ट है इसका लॉजिक का। अच्छा भैया, तो भैया बहुत ज्यादा आपने इसका हवाबाजी बना दी है, तो चलो शुरू भी कर दो। चलो फिर स्टार्ट करते हैं हम आज अपने इस एल्गोरिथम को। अब केएमपी में कूदने से पहले हम पढ़ेंगे एलपीएस के बारे में, Longest Prefix Suffix. अगर एलपीएस हमें समझ आ जाता है तो भैया केएमपी भी हमें आराम से समझ आ जाएगा। तो पहले एलपीएस कहता क्या है वो समझते हैं। Longest Prefix Suffix ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा। एक स्ट्रिंग इस टाइप की आपको दी जाएगी और इसमें पूछेगा कि भैया इसमें जो Longest Prefix है और जो Longest Suffix है उसकी लेंथ क्या है। जो मेरा Longest Prefix और जो Longest Suffix होना चाहिए वो इक्वल होना चाहिए पहले तो, और उसकी लेंथ क्या है वो मुझे आंसर में लाके देनी है। एक पहले छोटे एग्जांपल से इसको देखते हैं। मान लीजिए आपके पास ये दे रखा है ए ए सी ए ए, इस टाइप की एक स्ट्रिंग दे रखी है। पहले प्रीफिक्स होता क्या है पहले हम समझते हैं। प्रीफिक्स मतलब जो स्टार्टिंग से शुरू होता है, तो इसका प्रीफिक्स ए हो सकता है, ए ए हो सकता है, ए ए सी हो सकता है, फिर ए ए सी ए हो सकता है, और ए ए सी ए ए भी क्या हो सकता है। चलो अभी के लिए इसे लिख देते हैं। इसको मैं अगर प्रीफिक्स बोल दूं, सफिक्स मतलब जो पीछे से स्टार्ट होता है। मैं ए को बोल सकता हूं, ए ए को सफिक्स बोल सकता हूं, सी ए ए को सफिक्स बोल सकता हूं, ठीक, ए सी ए ए को सफिक्स बोल सकता हूं। क्या मैं इसको भी पूरे को सफिक्स बोल सकता हूं? अभी देखते हैं इसको। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब प्रॉब्लम में पूछा गया जो Longest Prefix है और जो Longest Suffix है वो कितनी लेंथ के हैं और वो कितने लंबे हो सकते हैं, मेरे उनकी लेंथ कितनी लंबी हो सकती है। तो मैंने देखा ये प्रीफिक्स और ये सफिक्स बिल्कुल मैच कर रहा है, कर रहा है, हाँ जी। इसकी लेंथ क्या है? 1। तो अभी तक मेरा हाईएस्ट आंसर 1 है। ये ए ए और ये ए ए मैच कर रहा है, तो इसकी लेंथ कितनी हो गई है? 2 हो गई है, कि प्रीफिक्स सफिक्स के इक्वल आ रहा है। ये ए ए सी, क्या ये सी ए ए के बराबर है? नहीं, तो ये मेरा काउंट नहीं होगा। क्या मेरा ए ए सी ए और ए सी ए ए इक्वल है? नहीं, तो ये भी काउंट नहीं होगा।
क्या ये वाला काउंट होगा ए ए सी ए ए और ए ए सी ए ए, तो ये हो गया पांच, दोनों इक्वल है। तो फिर तो ये क्वेश्चन ही आसान हो गया अगर मैं इसी को लास्ट वाले को भी कंसिडर करने लग गया अपने केस में, फिर तो मुझे सिर्फ जो मुझे स्ट्रिंग दी है उसकी लेंथ को मैं आंसर में दे दूंगा। तो उसने क्वेश्चन में दिया है कि आपको ये लास्ट वाला केस नहीं लेना है। लास्ट वाला केस बोले तो आपको प्रीफिक्स में पूरा स्ट्रिंग नहीं लेना है, Suffix में भी आपको पूरा स्ट्रिंग नहीं लेना है। ये आपको क्या है क्वेश्चन में गिवन है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। बाकी वो ओवरलैप वगैरह कर सकते हैं आपस में, उससे उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से मेरा आंसर क्या होगा? टू होगा। क्या होगा? टू। तो टू मुझे आउटपुट में लेके देना है। आई होप आपको क्वेश्चन अब क्लियर हो चुका होगा कि longest prefix equal to longest suffix. Answer ये भी था लेकिन उससे बड़ा मेरा ये आ रहा था, इसलिए आंसर टू हो जाएगा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। ये मुझे अच्छे से चमक गया। तो चलो इसको मिटा देते हैं। अब हम बड़े एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं थोड़ा। मान लीजिए ये आपको एक स्ट्रिंग गिवन है जिसमें लिखा है A B C D E A B C D, ठीक। इसमें भी आपको सेम पूछा है कि longest prefix equal to longest suffix क्या हो सकता है। यहां पे मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है ए बी सी डी और ए बी सी डी, यही मेरा आंसर होने वाला, जिसकी लेंथ कितनी है? चार है। तो चार मुझे आउटपुट में लाके देना है। सॉल्व कैसे करेंगे? मैंने कहा पहले हम ब्रूट फोर्स अप्रोच सोचेंगे। ब्रूट फोर्स अप्रोच क्या हो सकती है? बिल्कुल बेसिक अप्रोच। वीडियो को पॉज करो और सोचो क्या हो सकती है। जो फर्स्ट मैटर तुम्हारे दिमाग में आ रहा है वही अप्रोच पहले आप सोचने की कोशिश करो। पॉज करो और सोचो। आई होप आपने सोच लिया होगा इनफ। अब स्टार्ट करते हैं पहले ब्रूट फोर्स को। ब्रूट फोर्स में मैं क्या कर सकता हूं, सारी प्रीफिक्स लिख देता हूं और सारी Suffix लिख देता हूं। ये कर सकता हूं मैं? हाँ जी भैया। सारे प्रीफिक्स क्या होंगे? ए होगा एक, ए बी होगा, हाँ जी भैया, ए बी सी होगा, हाँ जी भैया, ए बी सी डी होगा, हाँ जी भैया, ए बी सी डी ई होगा, हाँ जी भैया, A B C D E A होगा, A B C D E A B और A B C D E A B और सी। ये मेरे क्या आ गए? प्रीफिक्स आ गए। ऐसे मैं किसको भी लिख सकता हूं? Suffix को लिख सकता हूं। Suffix में क्या आएगा? डी आएगा, फिर क्या आएगा? सी डी आएगा, फिर क्या आएगा? बी सी डी आएगा, फिर क्या आएगा? ए बी सी डी आएगा, फिर क्या आएगा? ई ए बी सी डी आएगा।
क्लियर। फिर क्या आएगा? D E A B C D आएगा, ठीक। फिर क्या आएगा? ये सी आ जाएगा आगे, C D E A B C D, और फिर लास्ट में बी से स्टार्ट हो जाएगा कि B C D E A B C और डी, ठीक। पूरा वाला नहीं आएगा। क्लियर है? हाँ जी भैया, ये मुझे क्लियर है। अब इसमें क्या कर सकता हूं मैं, मुझे सारे प्रीफिक्स मिल गए, सारे सफिक्स मुझे मिल चुके हैं। अब मैं कंपेयर करा सकता हूं कि क्या ये दोनों स्ट्रिंग इक्वल हैं? नहीं है, तो ये मेरा आंसर का पार्ट नहीं हो सकता। क्या A B S C D equal है? नहीं है, तो ये मेरे स्ट्रिंग का पार्ट नहीं हो सकता, मतलब मेरे आंसर का पार्ट नहीं हो सकता। क्या मेरा Prefix Suffix के इक्वल है? नहीं है, ये भी नहीं हो सकता। क्या ये इक्वल है? उसने कहा जी है। इसकी लेंथ क्या है? चार। तो अभी तक मुझे हाईएस्ट लेंथ कितनी मिली है भैया? चार की। क्या ये मेरा आंसर हो सकता है? नहीं भैया, क्योंकि दोनों इक्वल नहीं है। क्या ये दोनों मेरा आंसर हो सकते हैं? नहीं भैया, क्योंकि ये भी इक्वल नहीं है, ये भी इक्वल नहीं है और ये भी इक्वल नहीं है। तो मुझे पता चल चुका है कि मेरा आंसर कितना हो सकता है? चार। तो ये अप्रोच मैंने कौन सी यूज करी है? बिल्कुल naive approach, brute force approach. क्या इसको आप खुद से code में कन्वर्ट कर सकते हैं? मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं। क्या मैं सारे प्रीफिक्स निकाल सकता हूं? बिल्कुल निकाल सकते हैं भैया। पहले मैं सारे प्रीफिक्स निकाल दूंगा तो उसमें लगेगा मुझे order of n square time. Clear? हाँ जी भैया। मैं सारे सफिक्स निकाल सकता हूं? हाँ जी भैया, order of n square time. हाँ जी भैया। अब मुझे जब मैंने सारे प्रीफिक्स सारे सफिक्स निकाल लिए, उसके बाद सिर्फ मुझे मैच कराना है। क्या कराना है? मैच, कि क्या ये वाली स्ट्रिंग इस स्ट्रिंग के इक्वल है, उस, है ना, उस बाद मैच ही तो कराना है। मैंने एन स्क्वायर में निकाल दिया, एन स्क्वायर में ये निकाल दिया, निकाल के मैं रख चुका हूं। अब मुझे क्या करना है? कंपेयर ही तो करना है। हाँ जी भैया। क्या ये स्ट्रिंग इस स्ट्रिंग के इक्वल है? सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं। क्या ये स्ट्रिंग इस स्ट्रिंग के इक्वल है? क्या ये स्ट्रिंग इस स्ट्रिंग के इक्वल है? क्या ये स्ट्रिंग इस स्ट्रिंग के इक्वल है? जैसे ही मुझे पता चला हाँ है, तो उस टाइम पे मैं लेंथ को नोट डाउन करता रहूंगा। क्या इक्वल है? नहीं, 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 और मैं बाहर निकल जाऊंगा। और जो ये कंपैरिजन वाला होगा इसमें भी आपको कितना टाइम लगेगा? Order of n square. Clear है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो जाएगी? N square, n square, n square, order of n square आपकी हो जाएगी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। क्लियर है? हाँ जी। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी आपकी निकलेगी क्योंकि आप इन स्ट्रिंग्स को स्टोर करा के रख रहे हैं। हाँ जी भैया, रख रहे हो ना इनको स्टोर करा के। तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, मतलब इनको आप स्टोर करा के रख रहे हैं। तो उस केस में आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो हमने निकाल दी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी? ऑर्डर ऑफ एन होगी या फिर ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर होगी? यह आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी इसमें?
क्लियर? हाँ जी भैया, तो इसको हम खुद से आराम से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं इस मेथड से, बिल्कुल आसान। ठीक, हाँ जी भैया, एक चीज बताइए, जब मैं दो स्ट्रिंग को मैच करवाता हूं, दो स्ट्रिंग को, है ना, कि मुझे पता है कि अगर मैं ये लिख रहा हूं, दो स्ट्रिंग को मैच आप ऐसे करा सकते हो कि अगर आपके पास एस वन दे रखा है, उसमें ए बी सी डी दे रखा है और एस टू दे रखा है B C D E F, तो इनको मैं मैच कैसे करा सकता हूं, कैसे मुझे पता चलेगा ये दोनों बराबर है या नहीं है? तो सिंपल है, आप ऐसे करके कंपेयर कर सकते हो, क्या S one equal to equal to S two है? ऐसे ही होते हैं मैच, क्या ये इसके इक्वल है, वो खुद ही बता देगा। अगर इक्वल हुए तो वन आंसर दे देगा, नहीं हुए तो जीरो आंसर दे देगा, सिंपल। क्लियर है ये भी मेथड? हाँ जी भैया क्लियर है ये। ठीक, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो जाएगी? अगर इसकी लेंथ मैं एन मान लूं, इसकी लेंथ एम मान लूं, तो भैया टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो जाएगी मैच कराने में, बताइए कितनी हो, हो सकती है आपकी? पहले ये इसको इसको मैच करेगा, इसको इसको मैच करेगा, ऐसे करते हुए मैच करते हुए चलेगा स्टार्टिंग से। ठीक है, अगर उसको पहले में पता चल गया कि इक्वल नहीं है तो वहीं पे आंसर जीरो दे देगा। ठीक, हाँ जी भैया, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो सकती है? Order of minimum of n comma m. ये कैसे आई भाई, ये कैसे आई भैया? वर्स्ट केस में आप कुछ भी ले लो, पर यही इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आने वाली है। इसको आप ऐसे भी ले सकते हो, order of n plus m, order of n, ऐसे करके, पर करेक्ट आपकी यही होगी। ये क्यों बोला मैंने, ये वाला क्यों बोला? क्योंकि कंपैरिजन कैसे होते हैं, एक एक करके होता है ना, ये इससे कंपेयर होगा, फिर ये इससे होगा, ये इससे होगा, ये इससे। अगर पहले वाला कंपेयर नहीं हो तो सीधा आंसर जीरो दे देगा। ठीक, मान लीजिए आपकी स्ट्रिंग ऐसे ए ए ए ए ए, दूसरी आपकी ए ए ए, क्लियर है? हाँ जी भैया, ये इससे मैच हुआ, एक मैच, दो मैच, तीन मैच, क्लियर है? हाँ, चौथे में जब वो जाने की कोशिश करेगा, यहां तो कुछ है ही नहीं, तो वो स्टॉप हो जाएगा, आंसर दे देगा जीरो। ठीक, अगर मैं इसकी लेंथ एन मान लूं और इसकी एम मान लूं, तो कितने कंपैरिजन हुए? एम प्लस वन ही कंपैरिजन तो है, जो जो छोटा वाला होगा इनमें से एम प्लस वन, तो वो बोल सकता हूं मैं ऑर्डर ऑफ जो मिनिमम होगा एन कॉमा एम से, ऐसे करके आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, प्लस वन करने की जरूरत नहीं है, वो आप समझ चुके हैं। क्लियर है? आप इसको ऐसे करके भी लिख सकते हैं, पर ये ज्यादा सेंस नहीं बनाएगा, ये ज्यादा सेंस बनाएगा। आई होप ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। हाँ जी भैया, ये कैसे मेरा स्ट्रिंग मैच का एल्गोरिथम लिखा जाता है। तो आई होप ये वाला मेथड आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, हमने इसको कैसे order of n square time में सॉल्व किया है। क्या इस प्रॉब्लम को हम ऑर्डर ऑफ एन टाइम में सॉल्व कर सकते हैं?
ये है अब क्वेश्चन, क्या इस प्रॉब्लम को हम ऑर्डर ऑफ एन टाइम में सॉल्व कर सकते हैं? तो यहीं पे हमारा केएमपी इंट्रोड्यूस होता है, जिसमें वो एलपीएस देता है, Longest Prefix Suffix टाइप का एक एरे क्रिएट करता है, उसके बाद उस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। पर उसमें जाने से पहले हम दूसरे मेथड को एक्सप्लोर करेंगे। इसको मिटा देता हूं, ये आपको समझ आ चुका है। हाँ जी भैया, अब इसमें हम कैसे कर सकते हैं सॉल्व? मुझे पता है जो भी मेरा प्रीफिक्स इक्वल टू Suffix आने वाला है, ठीक है, उसमें जो पहला कैरेक्टर होगा, अगर मुझे prefix equal to equal to suffix निकालना है, यही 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 है ना मेरी जॉब। हाँ जी भैया, हाँ जी, तो जाहिर सी बात है उसमें फर्स्ट कैरेक्टर यही होना चाहिए, यही, क्योंकि प्रीफिक्स में ये कैरेक्टर तो आएगा ही आएगा। अब वही कैरेक्टर Suffix में भी होना चाहिए, पहला कैरेक्टर तो दोनों का सेम ही रहेगा अगर मैचिंग हो रहा होगा तो। बिल्कुल लॉजिकल है। हाँ जी भैया, बिल्कुल लॉजिकल है, ठीक है। हाँ जी भैया, जैसे हमने प्रीवियस वाले एग्जांपल भी देखा, जैसे अगर मैं इसका आंसर में लिखा लूं ए बी सी डी और Suffix में भी आता है ए बी सी डी, तो ए तो होगा ही होगा अगर उसका Prefix Suffix निकलने वाला हो, पहले कैरेक्टर तो उनका सेम होगा ही होगा अगर आंसर पॉसिबल है तो। क्लियर है? हाँ जी भैया, क्योंकि वो क्या कह रहा है, प्रीफिक्स इक्वल टू Suffix. तो यहां पे तो मुझे एक चीज पता चल गया कि पहला कैरेक्टर तो मेरा दोनों का सेम ही होगा, ठीक। हाँ जी, अगर मैं प्रीफिक्स में ए को रख दूं तो Suffix में भी ए होना चाहिए, तो मैं यहां पे अगर ए को ढूंढने जाऊं दूसरे पॉइंटर की हेल्प से, इसको मैं प्री बोल देता हूं, इसको मैं Suffix बोल देता हूं, बोल सकता हूं? हाँ जी भैया बोल सकते हो। क्या मैं बोलूंगा ये ए और ये बी इक्वल है? नहीं है, तो मैंने कहा आगे मूव कर जाओ। क्या ये प्री और ये Suffix इक्वल है, ए सी इक्वल है? नहीं है। क्या ए और डी इक्वल है? नहीं है। क्या ए आई ई इक्वल है? नहीं है। क्या ए और ए इक्वल है? उसने कहा जी है। तो अब मेरा पहला मैच हो चुका है, पहला मैच हो चुका है, ठीक। जब पहला मैच हो गया, ए ए मैच हो गया, अब मैं अगले अगले कैरेक्टर को मैच कराऊंगा, तो प्री को भी एक आगे बढ़ाया, Suffix को भी एक आगे बढ़ाया। मैंने कहा बी बी भी मैच हो रहे हैं, इसको भी मैंने आगे बढ़ाया, इसको भी मैंने आगे बढ़ाया। मैंने कहा सी सी भी मैच हो रहा है, तो फिर मैंने इसको भी आगे बढ़ाया, इसको भी आगे बढ़ाया। मैंने कहा डी डी भी मैच हो रहा है, ठीक, फिर मैंने इसको आगे बढ़ाया, ये यहां पे खत्म हो चुका है क्योंकि इस बात कंपैरिजन के लिए कुछ बचा नहीं है। तो इसको पता चल जाएगा कि भैया ये चार लेंथ का इसका आंसर होने वाला है इस मेथड के साथ। कर सकता नहीं कर सकता? हाँ जी भैया कर सकते हैं, क्योंकि मुझे पता है अगर आंसर एग्जिस्ट करता होगा तो मुझे पता है प्रीफिक्स वाला तो फिक्स है, ए से ही स्टार्ट होगा। हाँ जी, तो Suffix को भी किससे स्टार्ट होना पड़ेगा? ए से ही होना पड़ेगा, तो मुझे उसको यहां पे ढूंढना पड़ेगा। इसके बाद इसमें क्यों नहीं ढूंढ सकता? क्योंकि उसने कहा है कि Suffix इसको नहीं ले सकता, इस पहले वाले कैरेक्टर को, यहां से मुझे ए को ढूंढना पड़ेगा। तो मैंने जब ए को ढूंढा यहां पे, तो ए ए मैच हुआ, बी बी मैच हुआ, सी सी मैच हुआ, डी डी मैच हुआ, वैसे ही खत्म, तो मुझे मेरा आंसर पता चल गया। और भैया ये तो मेरा ऑर्डर ऑफ एन टाइम में खत्म हो गया, ये तो बहुत ही ईजी है।
मैंने कहा इजी है, चलो अभी और एग्जांपल से इसको एक्सप्लोर करते हैं कि क्या जो मेथड अभी मैंने सीखा क्या ये हर केस के लिए मुझे आंसर लाके दे सकता है। चलो देखते हैं, इसको अब एक्सप्लोर करते हैं इस प्रॉब्लम को। ठीक, वही अप्रोच से मैं प्री को यहां पे रख लेता हूं और सबको यहां पे रख देता हूं। क्लियर है ये तो? हाँ जी भैया। ए और बी मैच हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, तो सफिक्स को आगे बढ़ा दिया। क्या ए और सी मैच हो रहे हैं? नहीं हो रहे हैं, तो आगे बढ़ा दिया। क्या ए और ए मैच हो रहे हैं? हाँ जी भैया मैच हो रहे हैं। जब मैच हो रहे हैं तो मैं क्या करता हूं, दोनों को आगे बढ़ा दो, दोनों को आगे बढ़ा दो। इसको यहां पे ले आया, इसको यहां पे ले आया। बी और बी दोनों मैच हो रहे हैं। अरे मैंने कहा गजब है ये तो, तो मेरे दो मैच हो चुके हैं, मैंने दोनों को एक एक आगे बढ़ा दिया। अब यहां पे मिसमैच हो गया, यहां पे सी आ रहा है, यहां पे डी आ रहा है। क्या आ रहा है? यहां पे सी आ रहा है, यहां पे डी आ रहा है। तो भैया यहां पे Longest Prefix Suffix नहीं बन पाएगा। तो फिर से मुझे इसको उठा के कहां पे लाना पड़ेगा, स्टार्टिंग पे लाना पड़ेगा प्रीफिक्स वाले को। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब क्या मैं सफिक्स को यहीं से कंटिन्यू करना स्टार्ट कर दूं अगर मुझे ऑर्डर ऑफ एन को अचीव करना है? चलो मान लेते हैं यहीं से हम आगे से स्टार्ट कर लेते हैं। तो क्या ए और डी इक्वल है? नहीं है। क्या ए और ई इक्वल है? नहीं है। क्या ए और ए इक्वल है? हाँ जी भैया। अब ए और ए इक्वल आए हैं तो दोनों को एक एक आगे बढ़ा दीजिए। बी और बी इक्वल है? हाँ जी, तो दोनों को एक एक आगे बढ़ा दीजिए। क्या सी और सी इक्वल है? हाँ जी भैया, तो दोनों को एक एक आगे बढ़ा दीजिए। तो जैसे ही ये खत्म हुआ तो मुझे पता चल गया कि तीन इसकी लेंथ है इस मेथड के हिसाब से। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। और मैं क्या कर सकता हूं इसको और बेटर वे में अगर सोचने की कोशिश करें, इसको और बेटर वे में, तो मैं सिर्फ क्या उन्हीं पॉइंट पे चेक करूं जहां पे ए मुझे दिख रहा हो, क्योंकि मुझे पता है प्रीफिक्स तो ए ही होने वाला है, ए से स्टार्ट होगा, तो सफिक्स को भी ए से ही स्टार्ट होना पड़ेगा। तो क्या मैं अगर डायरेक्ट यहीं से स्टार्ट करूं चेक करना कि भैया ए है, इसको ढूंढा मैंने, पहला ए मुझे कहां पे दिख रहा है, यहां पे दिख रहा है, तो ए ए मैच हो गए, फिर बी बी मैच हो गए, फिर सी और डी मैच नहीं हुए तो मैं रुक गया, ठीक है, नहीं हुआ तो मैंने कहा इसको वापस लेके चले जाओ, इसको मैं वापस लिया है, ठीक। अब मैं, मुझे पता है इस ए के साथ तो मैच नहीं हो रहा, दूसरा ए ढूंढो, तो दूसरा ए उसने यहां पे ढूंढा, क्लियर। फिर उसने मैच कराया, ए ए इक्वल है, बी बी इक्वल है, सी सी इक्वल है, और फिर वो बाहर निकल गया, तो मुझे पता चल गया तीन लेंथ का ये मेरा आंसर होने वाला है। क्लियर है? हाँ जी भैया, क्योंकि ये मेथड ज्यादा अच्छा हमें लग रहा है। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि अगर प्रीफिक्स ए है तो भैया सफिक्स को भी ए से ही स्टार्ट होना पड़ेगा, तो सिंपली मुझे ए को ढूंढना है अपने उसमें। हाँ जी, हाँ जी भैया। अब भैया ये तो ऑर्डर ऑफ एन टाइम भी लग रहा है, ये तो बहुत ही सिंपल मेथड हो गया, उन्होंने ऐसे क्यों दिया? मैंने कहा अभी इसको और अच्छे से सॉल्व करके देखते हैं। अब अगर मेरे पास ये एग्जाम्पल दे रखा है, कि ए ए ए ए ए डी, इसमें मैं कैसे इसको इंप्लीमेंट करूंगा। ठीक, हाँ जी भैया, चलो देखते हैं। तो मैंने देखा अगर इसको मैं इंडेक्सिंग दे दूं, एग्जाम्पल बहुत कराऊंगा ताकि आपके दिमाग में वो बैठे वो चीजें। ठीक, मुझे पता है प्रीफिक्स हमें हमेशा इससे स्टार्ट होगा। ठीक, सफिक्स कौन कौन से इंडेक्स से स्टार्ट होना चाहिए बताइए? या तो वन वाले इंडेक्स से शुरू होगा, या टू वाले से होगा, या थ्री से होगा, या फिर फोर से होगा, क्योंकि उस सब में ए ए है, है ना। तो पहले मैं इस वाले से स्टार्ट कर देता हूं। तो मैंने देखा दोनों इक्वल है, ये भी इक्वल है, ये भी इक्वल है, तो दोनों को एक एक बढ़ा दो, प्रीफिक्स को भी और सफिक्स को भी। तो ये यहां पे आ गया, ये यहां पे आ गया। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। ये ए और ये ए, ये भी इक्वल है, तो दोनों को आगे बढ़ा दीजिए। प्रीफिक्स यहां पे आ गया, सफिक्स यहां पे आ गया। मैंने देखा ये ए और ये ए, ये भी इक्वल है, तो दोनों को आगे बढ़ा दीजिए। फिर दोनों को आगे बढ़ा दिया। मैंने कहा ये ए और ये ए, ये भी इक्वल है, तो मैंने कहा दोनों को आगे बढ़ा दीजिए। मैंने देखा ये वाला ए और ये वाला डी इक्वल नहीं है, तो मेरा क्या हो गया, मिसमैच हो चुका है। तो मतलब Longest Prefix और Longest Suffix मुझे मिला ही नहीं। जब मैंने स्टार्टिंग पॉइंट प्रीफिक्स तो यही होगा और सफिक्स मैंने कब यहां से स्टार्ट किया था, सफिक्स यहीं से स्टार्ट किया था, इस वाले से। हाँ जी भैया, तो मुझे मेरा आंसर नहीं मिला। अब मैं क्या कर सकता हूं, अब मैं क्या कर सकता हूं, उसके बाद मैं सेकंड वाले से स्टार्ट करूं कि भैया सेकंड वाले इंडेक्स से कंपेयर करना स्टार्ट करो, इस वाले इंडेक्स। मैंने कहा ए ए मैच हो रहा है, दोनों को आगे बढ़ा दो, इसको आगे, इसको आगे, दोनों मैच हो रहे हैं, दोनों को आगे बढ़ाओ, ये ए और ये ए। मैंने कहा दोनों मैच हो रहे हैं, दोनों को आगे बढ़ाओ, ये ए और ये डी। मैंने कहा मिसमैच हो गया, क्या हो गया, मिसमैच हो गया। ठीक, अभी तक मेरा मस्त मैच हो रहे थे ए ए ए, और इसका भी ए ए ए मैच हो गया था, लेकिन इसमें आया ए और इसमें आ गया डी, तो ये मेरा मिसमैच हो गया, मिसमैच हो गया। तो मुझे यहां पे रुकना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा। तो फिर से मैं वही, फिर से प्रोसेस वही फॉलो करूंगा कि भैया प्रीफिक्स तो यहीं से स्टार्ट होगा, मैं पहले इंडेक्स से भी स्टार्ट कर चुका हूं जहां पे पहला ए आ रहा था, सेकंड इंडेक्स से भी स्टार्ट करूं जहां पे पहला ए आ रहा था, फिर थर्ड इंडेक्स पे मेरा अगला ए आ रहा है। अब मैं वहां से स्टार्ट करता हूं, तो मैं यहां से स्टार्ट करता हूं। मैंने ए ए को मैच कराया, बिल्कुल मैच हो रहे हैं, दोनों को एक एक आगे बढ़ा दीजिए। ठीक, ए ए बिल्कुल मैच हो रहा है, दोनों को एक एक आगे बढ़ा दीजिए। ए और डी बिल्कुल मैच हो रहा है, दोनों को एक एक आगे, नहीं मैच नहीं हो रहा है, सॉरी मैच नहीं हो रहा है। जब मैच नहीं हुआ, क्योंकि मुझे पता है कि एक तरफ मुझे ए ए ए मिला है, दूसरी तरफ मुझे ए ए डी मिला है, तो मिसमैच हो गया। तो मतलब थर्ड इंडेक्स से भी स्टार्ट करके मुझे कुछ फायदा नहीं हुआ। अब फोर्थ वाला प्रीफिक्स तो यहीं पे रहेगा, सफिक्स अब कहां से स्टार्ट होगा, इस वाले। मैंने कहा दोनों मैच हो रहे हैं, हाँ जी, दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दीजिए। तो मान लो दोनों को मैंने यहां पे ले आया, एक एक आगे, मैंने कहा मिसमैच हो गया, तो मतलब ये भी मेरा मैच नहीं हो रहा है, Longest Prefix Suffix. तो फिर अब मुझे आगे मैच करा के कोई फायदा है नहीं। अब मैं यहीं पे रुक गया तो मुझे आंसर मिल गया इसका जीरो, क्योंकि मेरा Longest Prefix Suffix मुझे कुछ मिला ही नहीं। तो क्या आपको लगता है जो मेथड मैंने अभी यूज किया, जो हमने पहले इंट्यूशन क्रिएट करी थी, क्या ये वही चीज फॉलो कर रहा है? क्या इसमें इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्डर ऑफ एन आएगी? क्योंकि मैं कंपैरिजन कर रहा था जब मैंने Prefix Suffix ये लिया था, पहले मैंने इन दोनों को, इन दोनों को, इन दोनों को, इन दोनों को, इन दोनों को कंपेयर किया, फिर जब मुझे लगा मिसमैच हो गया तो फिर मैंने इसको फिर से मैं वही चीजें सेम कहानी दोहरा रहा हूं, ऐसे करते हुए मैच कराया। तो भैया इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो भी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर ही होगी। जो मेथड अभी हमने देखा, जिसको हम सोच रहे थे कि भाई मुझे पता है प्रीफिक्स तो ए से स्टार्ट होने वाला है, तो सफिक्स को भी ए से ही स्टार्ट करवाते हैं जहां भी वो दिखेगा। मतलब जरूरी नहीं है ए ही होगा, अगर यहाँ पे बी होता तो प्रीफिक्स अगर बी से स्टार्ट हो रहा तो सफिक्स भी बी से ही स्टार्ट होगा, ये समझना क्लियर। हाँ जी भैया, तो मैंने देखा इस मेथड कोई ये फिजिबल मेथड नहीं है, ये भी हमें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या लेके दे रहा है, ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर, क्योंकि मैं सारे केसेस को चेक कर रहा हूं। किसको? सारे केसेस को। ओके भैया, भैया कोई बेटर अप्रोच नहीं है, मैंने कहा है, क्या है, चलो वो समझते हैं। ये रहा हमारे पास अप्रोच एलपीएस। अब ये क्या है, पहले मैं आपको सिखाऊंगा टेबल को फिल करना। टेबल को फिल करना, भैया आप तो पहले कोड का आंसर बता दे रहे हो, नहीं नहीं नहीं, कोड का आंसर नहीं बता रहा हूं, पहले मैं आपको इंट्यूशन जगाना सिखा रहा हूं, ठीक। हाँ जी भैया, मान लीजिए आपको ये स्ट्रिंग दे रही है इतनी बड़ी, और इसमें आपको बताना है कि longest prefix is equal to longest suffix, LPS आपको बताना है। भैया इतने बड़े एग्जाम्पल में शायद हम कंफ्यूज हो सकते हैं, तो मैंने कहा एक काम करते हैं, पहले एक छोटे वाले एग्जाम्पल को हम सॉल्व कर लेते हैं। जैसे मान लो इस पे अगर मुझे वही काम करना होता तो इस पे मैं कैसे करता, अगर इस पे मुझे एलपीएस की टेबल बनानी पड़ती, देखो एरे जितना इसका साइज होगा उतना ही का बनेगा, बहुत आसान है, ये इंडेक्सिंग है, ठीक है। हाँ जी भैया, अभी एलपीएस क्या है, एलपीएस सिंपली वहां पे वो नंबर रख के देगा जहां पे वो बताएगा कि भैया वहां पे का जो Longest Prefix और जो सफिक्स है उसकी लेंथ क्या है। मतलब अगर मैं यहां पे कोई वैल्यू रखता हूं यहां पे, ठीक, तो ये यहां पे वैल्यू रखेगा फोर, फोर ये दिखाएगा कि डी सी बी ए और D C B A equal है, जो Longest Prefix है वो Longest Suffix के इक्वल है, A B C D equal to A B C D, इस तरीके से वो आपको बता रहा है। क्लियर है? हाँ जी भैया। भैया एक दो और एग्जाम्पल फिर और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। मैंने कहा अभी रुकिए, देखो जब मेरे पास सिंगल एलिमेंट है, सिंगल एलिमेंट है, ए ए है, इसमें Longest Prefix Longest Suffix क्या होगा? जीरो होगा। हाँ जी भैया, क्योंकि प्रीफिक्स की कंडीशन क्या है कि वो पूरे एरे को नहीं ले सकता, ये भी पूरी स्ट्रिंग को नहीं ले सकता, और Suffix भी पूरी स्ट्रिंग को नहीं ले सकता, तो मतलब वो जीरो होगा। हाँ जी भैया, अब मेरे पास दो एलिमेंट आ गए ए और बी, ठीक है, ए और बी, इसमें Longest Prefix और Longest Suffix कितना होगा बताइए, इसमें कितना होगा? मुझे पता है प्रीफिक्स ए होगा, Suffix बी होगा, तो इसमें भी आंसर नहीं मिलेगा, तो इसका भी आंसर जीरो। क्लियर है? हाँ जी। अब मेरे पास ए बी सी आ चुका है, इसमें Longest Prefix और Longest Suffix कितना होगा? क्या ए और सी इक्वल है? क्या ए बी और बी सी इक्वल है? नहीं है, तो मैं बोल सकता हूं इसका आंसर भी क्या होगा? जीरो होगा। कि यहां तक कोई भी प्रीफिक्स और Suffix मैच नहीं करा है। क्लियर? अब मैं डी पे आ गया, डी के लिए भी सेम ही कहानी होगी। डी के लिए Longest Prefix Suffix कितना होगा इसका? भैया जीरो ही होगा, होगा। हाँ जी भैया। मैं ई पे आ गया, इसका भी कितना होगा? ये इसका भी जीरो ही होगा। ये मुझे पता है ए ई इक्वल नहीं है, A B equal to D E नहीं है, A B C equal to C D E नहीं है, A B C D equal to B C D E नहीं है, Prefix Suffix इक्वल आ ही नहीं रहे, तो आंसर जीरो। हाँ जी भैया, क्लियर। अब अगला आया मेरा ए, इसमें कितना होगा आपका आंसर बताइए, इसमें कितना होगा? मुझे पता है ये ए और ये ए इक्वल आ चुके हैं, प्रीफिक्स और Suffix इक्वल आ चुके हैं, लेंथ कितनी है? एक है, ठीक है। क्या ई ई ए और ए बी इक्वल है? नहीं है। क्या A B C equal to D E A है? नहीं है। क्या C D E A equal to A B C D है? नहीं है। तो इस तरीके से मैंने सबको मैच करा, तो सबसे लंबा मुझे कौन मिला? ए ही मिला। फिर मैं किस पे आ गया? बी पे आ गया, बी को मैंने रख दिया। अब यहां पे Longest Prefix Suffix कितना हो सकता है आपका? A B equal to A B, ये इसके बराबर आ रहा है, आ रहा है। लाइन कितनी हो गई है? दो हो गई है, ठीक। अब मैं सी को इंट्रोड्यूस करता हूं, इसमें कितना आ जाएगा? A B C equal to A B C, prefix की लेंथ Suffix की लेंथ बराबर है। कितने लेंथ के हूं? तीन लेंथ। तो ये दिखा रहा है आपको कितने लेंथ का आंसर है मेरा, तीन। फिर मेरा डी आ गया, तो A B C D equal to A B C D, चार। इस तरीके से मैंने टेबल फिल करी, और जब आप आंसर दोगे तो लास्ट में जो वैल्यू होगी वो आपका आंसर हो जाएगा। बस इसी तरीके से मुझे इस टेबल को फिल करना है, जो मेथड मैंने अभी आपको बताया। लेकिन अभी इसमें सारी कंडीशन इंक्लूडेड नहीं है, ये तो बेसिक बेसिक कंडीशन हो गई। अभी इसमें छोटी सी एक कंडीशन है, ट्विस्ट है, वो अभी हम आगे वाले केस में देखेंगे, वो समझ गए तो ये आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। ये टेबल क्या आपको समझ आ गई है? एलपीएस टेबल क्या कह रही है? Longest Prefix Suffix की लेंथ उस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या है। ये टू क्या दिखा रहा है यहाँ पे? ये टू क्या दिखा रहा है कि भैया Longest Prefix Suffix की लेंथ कितनी है, ये दिखाएगा टू, मतलब हम दो पहले दो के इक्वल हैं, ठीक। ये तीन क्या दिखाएगा कि हम तीन इन तीन के इक्वल हैं।
क्लियर है? अगर मैं दूसरी भाषा में बोलूं, ये फोर क्या दिखा रहा है कि भाई हम हम चार पहले चार के इक्वल हैं। अब दूसरी भाषा में बोलूं, ये फोर दिखाएगा फोर्थ इंडेक्स को, इससे पहले वाले जितने भी एलिमेंट है वो हमारे इक्वल है। क्लियर है? ये फोर क्या दिखा रहा है कि फोर्थ इंडेक्स से पहले वाले जो भी एलिमेंट है, चार एलिमेंट, वो मेरे इक्वल है, उनका प्रीफिक्स मेरे सफिक्स के इक्वल है। ये टू क्या दिखाएगा, सेकंड वाले इंडेक्स से पहले जो भी प्रीफिक्स वाले एलिमेंट है वो मेरे सफिक्स के इक्वल है। सफिक्स मतलब इस पार्ट तक। क्लियर है ये नहीं है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब आपको ये बनाना तो आ गया है एटलीस्ट कि इसको कैसे हमें क्रिएट करना है। अब आते हैं हम अपनी बड़ी वाली प्रॉब्लम पे, इस पे। ठीक, हाँ जी भैया। अब इसमें क्या हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? मुझे पता है पहले तो जीरो होगा, उसके लिए तो मुझे लड़ाई करने की जरूरत है ही नहीं। फिर क्या होगा, ये भी जीरो ही होगा, longest prefix equal to longest suffix, अगर मैं ए, सिर्फ ए बी को ले रहा हूं। हाँ जी भैया। अगला क्या, सी, इसमें भी क्या होगा, ये जीरो ही होगा। इसमें क्या होगा, इसमें कि मुझे पता है ये ए और ये ए बराबर है, तो वन लेंथ। क्लियर है। फिर बी इंट्रोड्यूस हो गया, मुझे पता है ये ए बी और ये ए बी बराबर है, तो दो लेंथ। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब डी इंक्लूड हो गया, अब अब क्या होगा आंसर, अब होगा जीरो, क्योंकि डी के लिए कोई Prefix Suffix है ही नहीं। क्लियर है? हाँ जी। मैं डी की बात करूं, बी डी की बात करूं, ए बी डी की बात करूं, सी ए बी डी की बात करूं, बी सी ए बी डी की बात करूं, वो किसी प्रीफिक्स से मैच ही नहीं होगा, तो आंसर जीरो। फिर क्या आया मेरा, ए आया है। क्या आया, ए। तो मैं कह सकता हूं ये ए इस ए के prefix equal to suffix, longest prefix यही है। हाँ जी भैया, तो आंसर वन। फिर बी आया, तो A B equal to A B, longest prefix equal to longest suffix. फिर क्या आया, सी आया है, तो longest prefix equal to longest suffix, तीन हो गया। फिर से मेरा ए आया है, longest prefix equal to longest suffix, चार लाइन का, जो सबसे बड़ी लाइन का है मैं उसको देख रहा हूं, ठीक है। हाँ जी, अभी हम मैनुअली देख रहे हैं, अभी code में कन्वर्ट नहीं किया, थोड़ी देर में कर देंगे। ओके, फिर क्या आया, बी आया है, यहां भी मैंने देखा ये भी पांच लाइन का बन चुका है, ठीक। हाँ जी, अब अगला क्या आया, सी आया है। क्या आया है, सी आया है, लेकिन यहां पे क्या आ रहा है, डी आ रहा है, तो मतलब छह वाला तो आंसर पॉसिबल नहीं है। तो क्या यहां पे जीरो लिख दूं या फिर कोई और प्रीफिक्स भी पॉसिबल है, Prefix Suffix. मैं अगर बात करूं A B C equal to A B C, हाँ जी ये वाला केस, हाँ तो यहां पे जीरो की जगह में क्या आएगा भैया, थ्री आएगा। तो आंख बंद करके नहीं बनाना एलपीएस, ठीक है। हाँ जी भैया, ठीक, हाँ जी भैया, ये समझ आ गया है ना। मैंने देखा A B C A B C A B C A B D के इक्वल नहीं है, तो मैंने कहा कोई और प्रीफिक्स ढूंढने की कोशिश करो जो सफिक्स के इक्वल हो, तो वो मुझे ये मिल गया, तो आंसर तीन, ठीक। उसके बाद क्या आया, ए आया, इसके लिए कितना होगा, A B C A equal to A B C A. आपको मैनुअली सारे केस चेक करने जो आप खुद से करते हैं, ठीक है, यहाँ पे आपको आंखों से पता चल जा रहा होगा। तो ये चार हो गया। फिर मेरा बी आया तो मेरी मेरी लेंथ ये पांच, फिर डी आया तो ये इसके इक्वल है, तो आंसर कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो जब आप आउटपुट में दोगे आंसर तो क्या दोगे, तो लास्ट वाली वैल्यू होगी कि भैया इसका आंसर सिक्स है। आई होप आपको लॉजिक बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। मैं आपको यह भी समझा चुका हूं ये फोर क्या दर्शाता है, ये फोर क्या दर्शाता है कि हम चार एलिमेंट एक दो तीन चार किसके इक्वल है, पहले के चार के इक्वल, एक दो तीन चार, A B C A, A B C A, clear है। या फिर फोर्थ वाले इंडेक्स पे जाओ, उसके पहले के जितने भी एलिमेंट हैं वो मेरे उतने के इक्वल हैं। क्लियर है ये? हाँ जी भैया क्लियर है। अब भैया ये तो मेरी समझ आ गया, पर इस टेबल को फिल कैसे करेंगे? फिल करना बहुत बड़ा टास्क है भैया इसको, है ना। अभी हमने एक केस देखा था, ये वाला, ये वाला थ्री वाला, फिल कैसे करूंगा? कोई तो लॉजिक होगा, कुछ इंपॉर्टेंट सा लॉजिक जिससे मैं इसको फिल कर पाऊं आसान सा। मैंने कहा बिल्कुल है, उसको देखते हैं। यहां तक चमक रहा है ना सब कुछ? हाँ जी भैया। तो मैंने कहा यार इसको फिल करना ना उससे भी ज्यादा आसान है, ठीक। हाँ जी भैया। अब मैं क्या करता हूं, वही काम जो मैंने पहले किया था, एक प्रीफिक्स पॉइंटर ले लेता हूं और एक सफिक्स ले लेता हूं, ठीक। हाँ जी भैया। और इन वैल्यू को मिटा देता हूं फिलहाल के लिए, इन वैल्यूज को मिटा देता हूं, इसको मुझे भरना है, ठीक। हाँ जी, मुझे पता है ये तो मेरा जीरो होगा, पहला वाला तो बाय डिफॉल्ट जीरो है। अब मैं सेकंड से स्टार्ट कर रहा हूं यहां से, ठीक। मैंने बोला क्या मेरा बी या मेरा ए इक्वल है? मैं आपसे पूछ रहा हूं क्या मेरा बी या मेरा ए इक्वल है? उसने कहा नहीं है, तो यहां पे सीधा जीरो। मैंने इसको आगे बढ़ा दिया। क्या ए और सी इक्वल हैं? क्या प्रीफिक्स इक्वल सफिक्स नहीं है? तो यहां पे जीरो। फिर से इसको आगे बढ़ा दो। क्या मेरा ए और ए इक्वल है? उसने कहा जी है। जब इक्वल आते हैं तो मुझे पता चल चुका है कि मैच हो चुका है। क्या हो चुका है? मैच हो चुका है। तो यहां पे क्या लिख दूंगा? वन लिख दूंगा, ठीक। जब मैच हो जाता है तो दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दो। यही कर रहा था ना मैं? हाँ जी भैया। बी और बी ये भी मैच कर रहे हैं, तो यहां पे का आंसर क्या आएगा बताइए? यहां पे आएगा टू। तो ये टू आपको मिल कैसे रहा है? ये टू आपको मिल कैसे रहा है? मैंने कहा बहुत सिंपल, जिसको ये प्रीफिक्स पॉइंट कर रहा है उसका इंडेक्स में प्लस वन करके लिख दीजिए, ठीक है। हाँ जी भैया, कि जिसको ये पॉइंट कर रहा है उसका जो इंडेक्स है प्लस वन करके लिख दीजिए। यहाँ पे वन कैसे आया था? जब मैंने इन दोनों को मैच करा था इसके इंडेक्स में जीरो प्लस वन करके वन लिख दीजिए। क्लियर है ना? हाँ जी भैया। फिर दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दो।
मैंने कहा यहां पे सी और यहां पे डी है, क्या ये इक्वल है? उसने कहा नहीं है, नहीं है, नहीं है ना इक्वल। हाँ जी भैया नहीं है। तो अब क्या करूंगा बताइए, जब सी और डी इक्वल नहीं है तो भैया मुझे एक काम करना पड़ेगा, सब दोनों को इसको फिर से स्टार्टिंग में लेके जाना पड़ेगा ऐसे करके, ठीक। और यहां पे जीरो डाल दूंगा क्योंकि मुझे यहां पे साफ साफ दिखाई दे रहा है कि भैया प्रीफिक्स और सफिक्स इक्वल है ही नहीं, है ना। और इसको भी एक से आगे बढ़ा दो, अभी जो लॉजिक हम सोच रहे हैं, ठीक। हाँ जी भैया। फिर मैंने देखा ए और ए मैच हो रहे हैं, तो मैं क्या करूंगा, जीरो प्लस वन, ये एक लाइन का मैच हो चुका है, दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दो। बी और बी दोनों मैच हो रहे हैं तो वन प्लस वन टू, दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दो। सी सी दोनों इक्वल हैं तो टू प्लस वन, तीन लाइन का मेरा मैच हो चुका है। दिख रहा है ना आपको प्रीफिक्स और सफिक्स की लाइन? हाँ जी भैया। फिर ये यहां पे आ गया और ये यहां पे आ गया, मैंने कहा ये भी ए ये भी ए, ठीक। तो वो कह रहा है वो भी मैच हो रहा है, तो तीन प्लस एक चार, क्लियर है, क्योंकि मैच क्या है A B C A, A B C A, longest prefix equal to longest suffix. फिर मैंने कहा दोनों को एक एक आगे बढ़ा दो, मैंने कहा बी बी दोनों मैच कर रहे हैं, इसके अंदर में एक वन ऐड करके यहां पे लिख दो, क्लियर? हाँ जी भैया। इसको यहां और उसको भी एक से इंक्रीज कर दिया। अब मैंने यहां पे देखा डी और सी मैच नहीं हो रहे हैं, क्या नहीं हो रहे हैं? मैच नहीं हो रहे हैं। तो यहां पे क्या लिखना चाहिए मुझे बताइए, जब मैच नहीं होते तो भैया जीरो लिख दो, जीरो लिख दो, जैसे हमने पहले यहां पे लिखा था जीरो, यहां पे वैसे वहां पे भी जीरो लिख दो, हो गया आंसर। क्या यहां पे जीरो आना चाहिए या फिर यहां पे थ्री आना चाहिए? मेरा आपसे ये क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए, क्या यहां पे जीरो आना चाहिए या यहां पे थ्री आना चाहिए? यहां आना तो थ्री चाहिए था, क्योंकि मुझे पता है यहां तक एबीसी और एबीसी ये दोनों इक्वल आ रहे हैं, longest prefix equal to longest suffix आ रहे हैं। लेकिन मैं अगर अपने लॉजिक को इंप्लीमेंट करता हूं कि जैसे ही मैंने मिसमैच देखा मैं सीधा जीरो भर दे रहा था, तो मतलब हमारे लॉजिक में कुछ दिक्कतें हैं जो अभी हमको सॉल्व करनी है। और यही तो खासियत है केएमपी की कि वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होती है। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है। तो मैंने सिंपली क्या देखा, अगर मैं अपने नॉर्मल मेथड को यूज करता हूं, मुझे पता है प्रीफिक्स मेरा यहां पे प्री, प्रीफिक्स लेके प्री लिखता हूं और सफिक्स वाला पॉइंटर यहां पे।
हाँ जी हाँ, मैंने देखा ये और ये इक्वल नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी इक्वल नहीं आ रहा है। तो क्या मुझे इसको इससे पहले वालों से भी मैच कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए? जैसे मैंने देखा यहां पे आंसर तो आना थ्री चाहिए था, तो क्या मुझे इसके पहले वालों से, से भी इसको कंपेयर करना चाहिए? अगर मैं इस प्रीफिक्स वाले को लिख दूं, प्रीफिक्स वाले को लिख दूं यहां पे A B C A B D, ठीक है, हाँ जी भैया, और इस सफिक्स वाले को भी लिख दूं जहां तक ये मैच हो रहा था, ठीक है, अगर इसको भी लिख दूं कि A B C A B C, ये मैंने लिख दिया सफिक्स वाला, ठीक। मुझे पता था ये दोनों मैच हो रहे थे, ये भी मैच हो रहा था, हो रहा था, हो रहा था, हो रहा था, और ये यहां पे पहला मिसमैच आया था। इसका इंडेक्स अगर मैं आपके सामने ऐसे करके लिख दूं और इसके भी लिख देता हूं six seven eight nine ten eleven, ठीक, ऐसी दिख रहे थे वो, हाँ जी भैया ऐसी दिख रहे थे। पेन का कलर थोड़ा चेंज करते हैं और समझाते हैं। तो यार यहां पे मैंने देखा कि ये सी और ये डी इक्वल नहीं आ रहा, तो पहले तो मुझे क्या करना पड़ेगा, प्रीफिक्स में सी को ढूंढना पड़ेगा कि प्रीफिक्स में सी कहां पे लाई कर रहा है, तभी मैं मैच करा पाऊंगा, है ना, वरना तो मेरा आंसर जीरो ही आएगा। तो कैसे मैं वो कर सकता हूं? तो भाई यहाँ पे सी है, यहाँ पे डी है, तो मैं इसको बोलूंगा पहले सी को ढूंढना है मुझे प्रीफिक्स में। तो एक पीछे लेके गया कि ये सी है, नहीं, क्या ये सी है, नहीं, क्या ये सी है, उसने कहा ये सी है, तो ये दोनों इक्वल आ गए, ठीक, हाँ जी। अब उसे प्रीफिक्स और सफिक्स को मैच भी कराना है, तो अब वो इस बी को किससे मैच कराएगा, इससे, इस ए को किससे मैच कराएगा, इससे, और उसके बाद इसको किससे मैच कराएगा, ये खत्म हो गया, तो अब उसे मैच कराने की जरूरत नहीं है। तो उसने देख लिया उसके तीन मैच हो चुके थे, तो उसने यहां पे थ्री लिख दिया इस तरीके से, क्योंकि उसको क्या चाहिए कि प्रीफिक्स बराबर सफिक्स हो। हाँ जी, हाँ जी भैया। अगर इस मेथड के हिसाब से मैं अगर बात करूं, अगर मैं यहां पे उसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूं, मेरे को पता है कि भैया डी और सी इक्वल नहीं आने वाले, तो मुझे जाहिर सी बात है इस वाले पोर्शन को इसके आगे वाले से कहीं से कंपेयर करना पड़ेगा, करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा। मुझे पता डी और सी इक्वल नहीं आ रहे, बिल्कुल नहीं आ रहे, है ना। तो उसको मैं कंपेयर कैसे करा सकता हूं, या तो मैं स्टार्टिंग से शुरू कर लूं, है ना। इस ए को मैं किससे कंपेयर करूं, इस बी से, इक्वल नहीं है। इस ए को इस सी से इक्वल नहीं है, इस ए को इस ए से इक्वल आए, इस बी को इस बी से इक्वल आ गए। अब इस सी को इस सी से जैसे ही मैंने कंपेयर किया वो मुझे इक्वल मिल गया, तो मुझे क्या करना पड़ता है भैया, इसके इंडेक्स को टू प्लस वन करके थ्री कर दीजिए। यही करता नहीं करता, हाँ जी भैया। तो ये वाली प्रोसेस भी क्या है, मैनुअली है कि मैं एक एक करके सबको चेक कर रहा हूं, और जिससे मेरे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में क्या पड़ेगा, फर्क पड़ेगा। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मेरी हाई हो जाएगी, ऑर्डर ऑफ एन टाइम में नहीं आ पाएगी अगर मैं एक एक करके सबको चेक करता हूं। भैया आपने ए को ए से कंपेयर क्यों नहीं किया फिर? देखो अगर मैं ए को ए से करता हूं फिर मुझे बी को बी से करना पड़ेगा, सी को सी को, ए से ए को, बी से बी को, डी को सी से, तो फिर मुझे आंसर नहीं मिलेगा। तो मैंने क्या बोला, कि इसको इसके पहले वाले पार्ट से कहीं से मुझे कंपैरिजन निकालना पड़ेगा, इसलिए मैंने यहां से स्टार्ट किया। ए से ए, ए से सी, ए से ए मैच हो गया, बी से बी मैच हो गया, सी से सी मैच हो गया, कि ये पोर्शन इस पोर्शन में मैच हो रहा है, इसलिए यहां पे थ्री आ गया। क्लियर है? हाँ जी भैया, इसका ऑप्टिमाइज अप्रोच क्या हो सकता है, इससे बढ़िया अप्रोच जो फटाफट मुझे आंसर लाके दे। देखो इसको इतना, इसको इतना, मुझे पता है डी और सी मैच नहीं होने वाले, डी और सी मैच नहीं होने वाले, तो जाहिर सी बात है मुझे इस पोर्शन को इसके पहले वाले पोर्शन कहीं से मैच करवाना पड़ेगा, है ना। तो मैं यहां पे देख पा रहा हूं, यहां पे का जो ए बी है इस ए बी के इक्वल है, है या नहीं है? हाँ जी भैया है। और जो इसका नेक्स्ट है और जो इसका नेक्स्ट है वो दोनों भी क्या है, इक्वल आ गए। जैसे इक्वल आ गए टू प्लस वन करके मैं थ्री लिख सकता हूं। हाँ जी भैया लिख सकते हैं। मैंने क्या बोला, मुझे कंफर्म पता है कि भैया डी और सी इक्वल नहीं आए। अब मुझे इसको इसके प्रीफिक्स वाले किसी से मैच कराना पड़ेगा, इस वाले पोर्शन में डी से आगे वाले पोर्शन में मैच कराना पड़ेगा। हाँ जी, अगर मुझे मैच कराना है तो मैंने देखा सबसे बड़ा मैच कौन हो रहा है, ये ए बी इस ए बी के साथ मैच हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा है? हाँ जी भैया। और उसके बाद मैंने सिंपली जब इसी मुझे देख लिया कि सबसे बड़ा मैच यही है, उसके बाद जो इस मैच का नेक्स्ट एलिमेंट होगा ये और जो इसका नेक्स्ट होगा ये दोनों भी इक्वल ही है। हाँ जी भैया, जब ये दोनों इक्वल है, क्यों मुझे पता है ए ए बी बी और सी सी, तो टू प्लस वन थ्री जो उसका इंडेक्स था। इस तरीके से तो मैं क्या बोल सकता हूं, अगर मैं इसको स्ट्रिंग वन बोलूं और इसको स्ट्रिंग टू बोलूं तो मैं क्या बोल सकता हूं कि Longest Prefix स्ट्रिंग वन का इक्वल टू होने चाहिए किसके बराबर, Longest Suffix स्ट्रिंग टू का। बोल सकता हूं, बोल सकता नहीं बोल सकता। Longest prefix of S one पहली स्ट्रिंग का किसके बराबर होना चाहिए, longest prefix of string S two. बोल सकता नहीं बोल सकता? हाँ जी भैया बोल सकता हूं। इसका प्रीफिक्स और इसका सफिक्स इक्वल होना चाहिए, जो सबसे बड़ा वाला होगा। हाँ जी, जैसे ही मुझे वो मिल गया कि भैया वो दो लेंथ का है, तो उसका अगले वाले को मैं टू प्लस वन करके यहाँ पे आंसर लिख सकता हूं। पर भैया ये कैसे निकालोगे, ये कैसे निकालोगे? ध्यान से गौर करो, ये दोनों बराबर हैं, ये बराबर है, ये बराबर है, ये बराबर है, सब बराबर है, ये सब बराबर है। तो अगर मैं इस स्ट्रिंग को सिर्फ यही लिख दूं A B C A B, यही वाली स्ट्रिंग मान लूं, देखिए दोनों सबके सब बराबर ही तो हैं। हाँ जी भैया यहां तक बराबर ही है क्योंकि मैं इतनी स्ट्रिंग का पार्ट दे रहा हूं। हाँ जी, मैं क्या बोल रहा हूं, longest prefix of S one equal to longest prefix of S two. हाँ जी, मैं इसके प्रीफिक्स को इसके सफिक्स के साथ मैच करवा रहा हूं, यही मैं कर रहा था। हाँ जी, मैंने देखा दोनों एक जैसे ही हैं, दोनों एक जैसे ही हैं, दोनों कॉमन है बिल्कुल। क्यों? क्योंकि वो मैच कर रही थी इसलिए कॉमन आई है। हाँ जी, तो अगर मैं सिर्फ इस स्ट्रिंग को पकड़ूं और बोल दूं कि भैया इस स्ट्रिंग का longest prefix equal to longest suffix क्या है इस पॉइंट पे, बात खत्म, बात खत्म, क्योंकि ये भी आंसर मुझे टू ही लेके देगा, ये वाला यहां पे।
देगा नहीं देगा, देगा नहीं देगा? हाँ जी भैया देगा। क्या ये कॉन्सेप्ट समझ आया? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था इस पॉइंट को समझाने के लिए। मैंने कैसे आपको एक एक करके केसेस को समझाया, क्योंकि पहले मैंने मैच करवाए, फिर मैंने आपको बोला कि इसके पहले वाले से कंपेयर करो, तो मैंने देखा इसका Longest Prefix इसका तो Longest Suffix, फिर मैंने देखा कि दोनों स्ट्रिंग तो एक ही है, एक ही है, तो मुझे सिंपली इस स्ट्रिंग को पकड़ना है, इसका Longest Prefix equal to Longest Suffix कितना आता है इस स्ट्रिंग का, इस स्ट्रिंग का, और वो मुझे पता है, वो यहां पे लिखा हुआ है। वो क्या लिखा हुआ है? दो लिखा हुआ है। और ये दो क्या दिखाता है, ये दो क्या दिखाता है बताइए कि भैया सेकंड इंडेक्स पे जाओ और उसके पहले जो भी दो एलिमेंट है ए बी, ठीक है, वो किसके बराबर है, इस ए बी के इक्वल है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। वो भी तो यही दिखाएगा, ये अगर मुझे दो आंसर लिख के दे रहा है तो ये तो बोला कि ये ए बी इस ए बी के इक्वल है। हाँ जी भैया ठीक। वो मुझे सिंपली सेकंड इंडेक्स पे लेके जा रहा है, मुझे सिंपली इसको और इसको कंपेयर कर देना, सिंपल सा। जब मैंने कंपेयर किया कि क्या सी बराबर सी है, उसने कहा जी है, तो टू प्लस वन थ्री यहां पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। आई होप आपको ये पूरा पॉइंट समझ आ गया, ये पूरा लॉजिक समझ आ गया होगा। यही था केएमपी का पार्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट था, यही था, इसके अलावा कुछ है ही नहीं। आई होप आपको ये लॉजिक बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा, बहुत अच्छे से चमक गया होगा कि कैसे मैंने मैच करवाया। ठीक, अब उसके बाद मुझे पता है ये जो प्री वाला है वो यहां पहुंच गया था, प्री यहां पे, क्योंकि उसने सी और इसको मैच कराया। जैसे मैच करके मेरा आंसर आया, दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दीजिए, तो प्री वाला यहां पे आ गया, ये वाला यहां पे आ गया। ए और ए क्या इक्वल है, उसने कहा जी है, तो आंसर क्या आएगा उसका, थ्री प्लस वन फोर। दोनों को एक एक आगे बढ़ा दो। ठीक, बी और बी दोनों क्या है, इक्वल है, तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर प्लस वन फाइव। दोनों को एक एक आगे बढ़ा दो। डी और डी इक्वल है, आंसर क्या आ जाएगा, फाइव प्लस वन सिक्स। ठीक, दोनों को एक एक आगे बढ़ा दो, ये बाहर आ गया, मुझे मेरा आंसर मिल गया। आई होप आपको ये लॉजिक बिल्कुल अच्छे से चमक गया होगा। मैंने यहां पे क्या किया, एक बार उसको ध्यान से देते हैं कोड पार्ट में कैसे हमने इसको सॉल्व किया। मुझे पता था कि जो मेरा सफिक्स वाला है वो यहां पे इंडिकेट कर रहा था और जो मेरा प्रीफिक्स था वो इसको इंडिकेट कर रहा था। ठीक, ये प्री और ये सब, ये ऐसे करके मैंने बनाए हुए थे। कलर चेंज करता हूं, ये प्री ये रहा, सफिक्स वो रहा। मैंने देखा डी और सी मैच नहीं करते। ठीक, जब मैच नहीं करते तो मुझे सिंपली क्या करना पड़ता है, इसके पहले वाले को देख लो, इसके पहले वाले को देख लो। ठीक, इसके पहले वाले में क्या लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है, तो मैं सीधा अपने प्री को उस टू वाले इंडेक्स पे लेके चले जाता हूं।
ठीक, अब मैं सी और सी को मैच करा, मेरे को जैसी मैच हुई तो टू प्लस वन थ्री यहां पे आ गया, बाकी एल्गोरिथम वैसे ही चलती रहेगी। और अगर मैच नहीं होता फिर भी, तो फिर सेम कहानी कि प्री यहां पे अगर मैच नहीं होता, मान लो यहां पे कुछ और दिया रहता, यहां पे एफ दिया हुआ था मान लो, एफ मान लो, ठीक है, मैच नहीं होता, फिर सेम कहानी में फिर से दोहराता कि भैया इसके इस इंडेक्स को देखो और इस वाले इंडेक्स पे चला जाइए, उसके पहले वाला इंडेक्स पे जाओ, वहां पे जो एलपीएस की वैल्यू है उस वाले इंडेक्स पे चले जाओ और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व। यही है मेरा केएमपी, पूरा खेल यही है। यही लॉजिक था कि जब आपका मिसमैच होता है वहां पे आपको क्या ऑपरेशन एग्जीक्यूट करना है। क्लियर है? हाँ जी भैया। भैया क्यों मैं एक पहले वाले को देख रहा हूं, क्यों मैं एक पहले वाले को देख रहा हूं, वो हम यहां पे एक्सप्लेन कर चुके हैं ये वाले पॉइंट में, ये वाले में। मुझे पता है डी और सी इक्वल नहीं आने वाले, डी और सी बिल्कुल भी इक्वल नहीं आने वाले, ठीक। तो मुझे क्या करना पड़ेगा कि भैया A B C A B, A B C A B यहां पे दे रखा था कि मुझे इसके पार्ट को इसके पहले वाले पार्ट से मैच करवाना पड़ेगा। किसके? इसके कुछ पार्ट को इसके इनिशियल पार्ट से मैच कराना पड़ेगा, मतलब इसके सफिक्स को इसके प्रीफिक्स से मैच करवाना पड़ेगा जो सेकंड है, ठीक। मैंने देखा वैल्यू दोनों में सेम ही रखी है, ठीक, हाँ जी भैया। तो मैं कह सकता हूं कि भैया इस वाले पॉइंट का एलपीएस ढूंढ लो, इस पॉइंट का एलपीएस कितना है, बोल सकता हूं नहीं बोल सकता? हाँ जी। तो इसने बोला मेरा एलपीएस टू है, तो मैं सेकंड वाले इंडेक्स पे कूद गया, इसलिए अब मैं ये सिर्फ इसको और इसको कंपेयर करना है, अगर इक्वल हुए तो मैं आगे बढ़ जाऊंगा, क्योंकि मुझे पता ए बी तो इक्वल आ ही रखे हैं और उसके बाद सी भी इक्वल आ चुका है, इसलिए डी और डी, डी और सी मैच नहीं हुआ, तो मैंने उसके पहले वाले पे जाके देखा कि भैया तेरे जैसा पैटर्न पहले कब आया था, तेरे जैसा पैटर्न जो प्रीफिक्स में आया हुआ हो, तो इसने बोला मेरा जैसा पैटर्न पहले सेकंड वाले इंडेक्स से पहले आ रखा, सेम ए भी वहां पे भी आ रखा था। उसके बाद आप चेक कर सकते हो कि वहां पे सी आ सकता है, क्योंकि यहां पे मुझे पता था कि ए बी के बाद डी आ रहा है, यहाँ पे ए बी के बाद सी आ रहा है, तो उसे ए बी के बाद सी चाहिए था, इसलिए इसने इसके प्रीवियस वाले में गया, इसने बोला यहाँ पे ए बी लिखा है, ठीक, ए बी लिखा है, उसने कहा इससे पहले भी क्या कोई ए बी आया था जो इतना बड़ा था, उसने कहा आया है यहाँ पे, और उसने कहा उसके बाद सी आ रखा था, तो वो मैच हो गया, उसने आंसर दे दिया। इस तरीके से इस एल्गोरिथम को एग्जीक्यूट किया जाता है। आई होप आपको ये पूरा लॉजिक समझ आया होगा कैसे हमने इस टेबल को फिल किया। लास्ट टाइम इस टेबल को फिल करके देखते हैं, आपको पूरा चमका दूंगा। क्लियर? आ जाइए, ये जीरो है, Prefix Suffix, ठीक। क्या ए और बी इक्वल है? मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं, क्या ए और बी इक्वल है?
ए और बी इक्वल है, आपने कहा नहीं है, नहीं है। अब आप क्या करते हो, जब इक्वल नहीं होते हैं, जब इक्वल नहीं होते हैं तो मैं जहां पे प्रीफिक्स का पॉइंटर रहता है उससे पहले वाले पे देखने की कोशिश करता हूं, करता नहीं करता, हाँ जी, पर इसके पहले तो कोई पार्ट है ही नहीं, कुछ भी नहीं है, है ना। तो जब आप जीरो इंडेक्स पे होते हो तो यहाँ पे सीधा जीरो लिख दिया करो। जब जब भी आपका मैच नहीं करता मैं क्या करता हूँ, वही तो करता हूँ कि प्री के पहले वाले को देखो, तो प्री से पहले तो कुछ है ही नहीं, तो जैसे मैं जीरो वाले इंडेक्स पे देखूंगा तो यहाँ पे जीरो भर दूंगा। क्लियर? हाँ जी, एक से आगे बढ़ा दो, ये यहां पे आ गया सब। क्या ए और सी इक्वल है? ए और सी इक्वल है? नहीं है। तो मैं क्या करता हूं कि प्री के पहले वाले को, प्री का पहले तो कोई एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो मतलब इसको जीरो भर दो। आगे ए और ए इक्वल आ रहे हैं, वन भर दो, दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दो। बी और बी इक्वल आ रहे हैं तो वन प्लस वन टू, दोनों को एक एक आगे बढ़ा दो। सी सी और डी इक्वल नहीं आ रहे हैं, प्रीफिक्स इक्वल टू सफिक्स नहीं आ रहा है, तो मुझे क्या करना पड़ता है बताइए। मैं क्या करता हूं, इसके पहले वाले के वाले पे जाओ और इसके इंडेक्स पे पहुंच जाओ, इसके पहले वाले के, तो मैं वहां पे चला जाता हूं। फिर सेम कहानी, क्या ये डी और ये ए इक्वल है? वो कहता है नहीं है, नहीं है, तो मैं बोलता हूं इसके पहले वाले इंडेक्स, इसका पहले वाला इंडेक्स एग्जिस्ट नहीं करता, तो यहाँ पे जीरो। क्लियर? हाँ जी भैया, इस तरीके से मैं टेबल को भर रहा हूं, इस तरीके से मैं क्या भर रहा हूं, टेबल को। अब आप इसको ऐसे भी एनालाइज कर सकते हैं, जब मेरा ये प्री यहां पे था, कहां पे, यहां पे था, ठीक। अगर मैं इसको ध्यान से आपको एनालाइज करने की कोशिश करूं, यहां पे सी आ रहा है, यहां पे डी आ रहा है, ठीक है। इसको क्या चाहिए था कि इधर भी कोई डी आ जाता, ए बी के बाद कोई डी आ जाता, तो यहां पे मैं थ्री को लिख देता, पर वो पॉसिबल नहीं है। तो वो कहता है कि चलो उससे पहले कोई और पैटर्न क्या क्या पता बन रहा हो, तो इसलिए वो पीछे गया, क्या पता कोई पैटर्न एग्जिस्ट करता हो जो प्रीफिक्स और सफिक्स को बराबर बना दे। तो ये बोलता है कि चलो इसको देखो, क्योंकि मुझे पता है ये ए बी इक्वल आया था ए बी के, क्या पता इससे पहले भी कोई ऐसा पैटर्न बनाओ, तो जीरो इंडेक्स पे चला गया। उसने कहा अब क्या कोई पैटर्न ऐसा बन रहा है? उसने कहा नहीं बन रहा है, इसलिए मैंने ये ऑपरेशन एग्जीक्यूट करवाया। जब ये कर दिया उसके बाद सिंपली क्या करना है, दोनों को एक एक से आगे, ओ सॉरी, जब मैंने जीरो भर दिया, अब यहां पे आ जाओ, क्या ए ए इक्वल आ रहे हैं? हाँ जी, वन कर दिया, दोनों को एक एक से आगे बढ़ाओ। क्या बी बी इक्वल आ रहे हैं? हाँ जी, दोनों को एक एक से आगे बढ़ाओ। क्या सी और सी इक्वल आ रहे हैं? Two plus one three. A और ए इक्वल आ रहे हैं, थ्री प्लस वन फोर, एक एक से आगे बढ़ाओ। बी और बी इक्वल आ रहे हैं, हाँ, दोनों को एक एक से आगे बढ़ाओ। अब इसको थोड़ा रब कर लेते हैं, बी तक मैं मैच कर चुका हूं, अब दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दो। क्या डी और डी मैच कर रहे हैं? हाँ जी।
क्या ए और ए मैच कर रहे हैं? हाँ जी, सिक्स प्लस वन सेवन। क्या बी और ये बी मैच कर रहे हैं? सेवन प्लस वन एट। क्या सी और ये डी मैच कर रहे हैं? अब आप बताइए क्या ये सी ये डी मैच कर रहे हैं? तो क्या करना पड़ता है फिर से, क्या कर, करना पड़ेगा बताइए? जब ये मैच नहीं करता, सी और डी मैच नहीं करता, तो भैया इसके पहले वाले को देखिए, इसके इंडेक्स पर चल जाइए, सेकंड वाले इंडेक्स पे चला जाइए सीधा। तो सेकंड वाले पे आ गया, तो मैंने कहा ये सी और ये डी मैच कर रहा है, उसने कहा नहीं कर रहा है। फिर से वही कि इसके पहले वाले इंडेक्स को देखो, नो सॉरी, इसके पहले वाले एलपीएस वाली वैल्यू को देखो और वहां पे चला जाइए। तो मैं यहां पे चला गया जीरो पे। फिर चेक करा क्या प्रीफिक्स सफिक्स इक्वल है, उसने कहा नहीं है। तो उसने कहा इसके पहले वाला, उसने कहा इससे पहले वाला कोई एग्जिस्ट करता नहीं है, तो मतलब ये जीरो ही रहेगा। ठीक, हाँ जी भैया। अब इसको एक से आगे बढ़ा दो, ए और ए मैच कर रहे हैं वन, दोनों को एक एक से आगे बढ़ाया। बी और बी मैच कर रहे हैं तो वन प्लस वन टू, दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दो, इसको यहां पे इसको बाहर। जैसे ही बाहर आ गया मुझे मेरा आंसर मिल गया। तो मैंने यहां पे देखा जो मेरा पॉइंटर था कौन सा, सफिक्स वाला, वो हमेशा आगे ही बढ़ रहा था। प्रीफिक्स वाला कभी कभी पीछे आ रहा है, कभी कभी पीछे आ रहा है, और वो भी बहुत बड़ा जंप लेके आ रहा है। कैसे? बहुत बड़ा जंप लेके आ रहा है। तो वो जंप हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं कि वो चार पांच छह स्टेप में पीछे आ जाएगा, उससे ज्यादा नहीं आएगा। तो इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बैठती है approx order of n time बैठती है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूं तो भैया ये जो एलपीएस एरे क्रिएट कराया है ये order of n time, time भी निकाल दिया, स्पेस भी निकाल दिया। इस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया इस प्रॉब्लम को, पूरी प्रॉब्लम को। तो भाई क्या आपको ये मेथड समझ आया है जो आज सिखाया है? आई होप इसने आपको कुछ सेंस बनाया होगा। अगर आपको लगता है कि यार कुछ पार्ट ऐसा था ट्रिकी था, उसको दोबारा देखिए, उसे दोबारा डिकोड कीजिए, डिबग कीजिए और अच्छे से आपको समझ आएगा। मैंने अपनी तरफ से पूरा बेस्ट दिया आपको समझाने का। मैंने कहा है ये one of the hardest algorithm है, कई बच्चों को आराम से ये समझ आ गया होगा। अब हम इसके कोड पार्ट में चलते हैं, इसको एग्जीक्यूट करवाते हैं। अब इसका कोड पार्ट कैसे दिखेगा? आपको एक स्ट्रिंग दी हुई होगी आराम से, ठीक है। स्ट्रिंग का नाम एस मान लेते हैं, क्लियर है? हाँ जी, जो A B C D A B करके आपको दे रखी है। सबसे पहले मुझे क्या बनाना है, एक वेक्टर बनाना है इंट टाइप का, जो होगा एलपीएस, जिसमें इनिशियली कितने साइज का होगा एलपीएस जो बना रहे हो आप, S dot size comma zero, zero से मैंने पूरे को इनिशियलाइज कर दिया। हाँ जी भैया।
दो में वो बना रहा था, एक प्रीफिक्स वाला पॉइंटर बना रहा था उसको जीरो इंडेक्स पे, Suffix वाले को फर्स्ट वाले इंडेक्स पे, यही कर रहा था। हाँ जी भैया। अब मैं सिंपल सा एक लूप चला रहा था कि वाइल जब तक मेरा Suffix लेस देन होता है किससे, एस डॉट साइज, क्योंकि लास्ट तक हो जाता है Suffix वाला, यही कर रहा था। हाँ जी। और इसमें मैं कर क्या रहा था इस ऑपरेशन में, अब वो समझते हैं। मैं पहले यही कर रहा था कि क्या वो मैच हो रहे हैं, क्या स्ट्रिंग का prefix equal to equal to string के Suffix के बराबर आ रहा है। जब इक्वल आते तो मैं क्या करता हूं कि दोनों इक्वल आ गए, प्रीफिक्स इक्वल टू Suffix आ गया, तो एलपीएस टेबल को भरना शुरू कर देता हूं मैं, एलपीएस ऑफ Suffix है ना, उसमें क्या भरता हूं, प्रीफिक्स प्लस वन, प्रीफिक्स को प्री लिखता हूं, यही करता हूं। हाँ जी भैया। और उसके बाद दोनों को एक एक आगे बढ़ा दीजिए, प्रीफिक्स को भी प्लस प्लस और Suffix को भी प्लस प्लस। यहां पे अगर मैं बात करूं, मान लीजिए ये मेरा प्रीफिक्स यहां पे था, Suffix यहां पे था, ए ए मैच हो गए, ठीक है, स्ट्रिंग का स्ट्रिंग का प्रीफिक्स स्ट्रिंग के Suffix से मैच हो गया, ठीक। तो मैं क्या करता था कि भैया ये जो यहाँ पे जीरो रखा है, जीरो प्लस वन किसमें डाल दियो, एलपीएस वाले में डाल दो। एलपीएस में क्या डाल देते थे मैं, जो जिसको ये इंडिकेट कर रहा है उसके इंडेक्स में एक ऐड करके Suffix में डाल दो, किसको, प्रीफिक्स प्लस वन, यही करता था। और उसके बाद दोनों को एक एक से आगे बढ़ा दो, यही तो करता था। तो यहाँ पे वन वैल्यू आ जाती थी, जीरो प्लस वन वन, फिर बी ए बी जैसी मैच हुए तो वन प्लस वन टू, कि एलपीएस के Suffix में क्या डाल दो, प्रीफिक्स प्लस वन। क्लियर? हाँ जी। ये तो हो गया मेरा कौन सी कंडीशन, जब मेरा मैच हो जाता है। अब अगर मैच नहीं होते, एल्स में अगर मैच नहीं होते तो उसकी कंडीशन क्या होती है, जब मैच नहीं होते, प्रीफिक्स और Suffix मैच नहीं हुए, तो उसमें मैं क्या करता हूं, उसके बाद दो ही कंडीशन होती है। अगर prefix equal to equal to zero आए या फिर प्रीफिक्स जीरो के इक्वल ना हो। देखो जब मैं इस टाइप की कंडीशन में आ जाता हूं कि भैया दोनों मैच नहीं करे, जैसे मैं अगर यहां पे की बात करूं कि भाई आ, एक मिनट, इसको मैं प्रीफिक्स बोल लेता हूं, और इसको Suffix बोल देता हूं, मान लो, ठीक। हाँ जी, पहले मैंने मैच कराया कि डी और ई ए इक्वल आ रहे हैं, डी और इक्वल आ रहे हैं, वो पहले वाले कंडीशन में मैच हो गया, इक्वल नहीं आए तो मैं एल्स में आ जाता हूं, एल्स में आ जाता हूं। तो मैं क्या बोलता था कि जब प्रीफिक्स जीरो वाले इंडेक्स को पॉइंट कर रहा है, किसको, जीरो वाले इंडेक्स को, तो मैं क्या कहता हूं कि मैं इससे पहले तो जा नहीं सकता, क्योंकि मैंने आपको यही तो बताया था कि जब मैच करता हूं प्रीफिक्स को उससे पहले वाले पे एलपीएस पे लेके चले जाओ, तो इससे पहले वाला तो कोई है ही नहीं, नहीं है, तो मैं क्या बोलता था यहां पे सीधा क्या भर देना, जीरो भर देना। तो वही मैं यहां पे करने वाला हूं कि अगर प्रीफिक्स ही तुम्हारा इक्वल टू इक्वल टू जीरो होता है तो एलपीएस ऑफ Suffix को बना दो जीरो और Suffix को बढ़ा दो एक से आगे, बस क्लियर। हाँ जी भैया, और नहीं तो एल्स में, ओ एल्स में क्या करता हूं कि भैया जो मेरा प्रीफिक्स है उसमें क्या डाल दो, एलपीएस ऑफ प्रीफिक्स माइनस, अरे यार क्या लिख रहा हूं मैं ये, प्रीफिक्स पीआरई माइनस वन को, एल्स में ये कंडीशन सिंपल सी। ये कैसे आई भैया, ये कंडीशन कैसे आई, मैंने कहा वो भी बहुत सिंपल है। मान लीजिए जब मैं मैच करा रहा था किसको, आ, ये वाला जब मैं मैच करा रहा था, ये ए बी ये वाला, ठीक, हाँ जी, जब मैं इन दोनों को मैच करा रहा था, यहां पे मेरा प्रीफिक्स आ रहा था, हाँ जी भैया, और यहां पे मेरा Suffix आ रहा है ना। मैंने देखा सी और डी क्या नहीं है, इक्वल नहीं है, तो मैं क्या करता था कि यहां पे जो रहता था इसके पहले वाले का एलपीएस को देख लो, ठीक, और इस, इस प्री को वहां पे लेके चले जाओ, तो ये प्री कूद के यहां पे आ जाता था। तो प्री के अंदर मैं क्या वैल्यू डाल रहा था, प्री के अंदर प्री इक्वल टू क्या करता हूं मैं, एलपीएस ऑफ प्री इसको पॉइंट कर रहा है तो प्री माइनस वन इसको पॉइंट करेगा पहले वाले को। ये कर, कर रहा हूं मैं, मुझे पता है प्री माइनस वन कितना हो जाएगा, eight minus one seven, LPS of seven कितना है टू, तो टू टू इसमें आ जाएगा और प्री के अंदर टू चला जाएगा, तो प्री यहां पे आ जाएगा। ये तो करता हूं, यही करता हूं ना कि भैया ये अगर इक्वल नहीं आए हैं, सी और डी इक्वल नहीं आए, तो मैं क्या करता हूं, इसके पहले वाले एलपीएस को देखो, वहां पे क्या वैल्यू रखी हुई है टू, तो सेकंड वाले इंडेक्स पे चले जाओ। तो ऐसे करके जा रहा हूं मैं, ये eight minus one seven, LPS of seven कितना है टू, तो टू को डाल दो प्री के अंदर, तो प्री टू पे आ गया। बस इस तरीके से मैंने अपने पूरे code को लिख दिया। ये तो इसको अगर छोटा कर दूं आई होप आपको दिख रहा होगा ये, ये पूरा कोड आपको दिख रहा होगा। हाँ जी भैया दिख रहा है। और लास्ट में मुझे क्या आंसर दे देना है, रिटर्न एलपीएस जो लास्ट वाली वैल्यू होती है S dot size minus one, last वाले इंडेक्स पे जो वैल्यू रखी है उसको रिटर्न करवा दीजिए। ये आपके लूप का काम था बस। इस तरीके से ये पूरे तरीके से एग्जीक्यूट हुआ है। आई होप आपको ये पूरा कोड सेंस बनाया होगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं। अगर इक्वल आ रहे हैं तो भैया एलपीएस के अंदर वैल्यू डाल दो किसकी, प्री प्लस वन की। और अगर इक्वल नहीं आते हैं तो मैं कंडीशन चेक करता हूं, कहीं मेरा ये प्रीफिक्स वाला जीरो इंडेक्स पे तो नहीं है। अगर जीरो इंडेक्स पे हुआ तो सीधा एलपीएस के अंदर डाल दो जीरो और सफिक्स को कर दो एक से आगे। अगर जीरो पे नहीं है, किसी और इंडेक्स पे है, तो मुझे पता है मुझे जहां पे जिसको प्री इंडिकेट कर रहा है उससे पहले वाले वाले को मुझे इंडेक्स को देखना है, वहां पे जो एलपीएस की वैल्यू है वहां किसको लेके चले जाओ, प्री को लेके चले जाओ। बस ये इसका कोड है, इतना सही। आई होप आपको काफी कुछ समझ आया होगा आज की वीडियो में। अब चलते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे। चलो इसका कोड अब हम लिखते हैं। स्ट्रिंग हमारी एस हमें दे रखी है तो इसका कोड चलो स्टार्ट करते हैं। पहले वेक्टर ले लेंगे इंटीजर एलपीएस जिसका साइज होगा एस डॉट साइज के बराबर, कॉमा जीरो से मैंने उसको इनिशियलाइज कर दिया। अब मुझे दो पॉइंट लेने हैं, एक प्रीफिक्स जो जीरो इंडेक्स को पॉइंट करेगा, एक होगा मेरा सफिक्स जो वन वाले इंडेक्स को पॉइंट करेगा। अब हम अंदर आ जाते हैं कि वाइल जब तक मेरा सफिक्स लेस देन होगा मेरे एस डॉट साइज से। अब यहां पे दो कंडीशन आती हैं, या तो प्रीफिक्स और सफिक्स मैच हो रहा होगा, या तो मैच हो रहा होगा या फिर नॉट मैच, यही हो सकती कंडीशन। हाँ जी भैया, तो if S of prefix equal to equal to S of suffix equal हो, उस केस में मुझे क्या करना पड़ता है बताइए भैया, एलपीएस ऑफ सफिक्स को क्या बना दीजिए, प्रीफिक्स प्लस वन, यही करना पड़ता है। हाँ जी भैया, और उसके बाद दोनों को एक से आगे बढ़ा दीजिए इस तरीके से। अब सेकंड कंडीशन क्या होती है, जब वो मैच नहीं करते हैं तो एल्स में आ जाऊंगा। हाँ जी भैया, अब एल्स में मेरे पास दो कंडीशन होती हैं कि इफ अगर मेरा प्रीफिक्स जीरो वाले इंडेक्स को पॉइंट कर रहा है तो मुझे क्या करना है, और एल्स में अगर वो जीरो वाले इंडेक्स को पॉइंट नहीं कर रहा है। अगर वो जीरो वाले इंडेक्स को पॉइंट कर रहा है तो, तो मेरे पास सिंपल है कि एलपीएस ऑफ सफिक्स को क्या बना दीजिए, जीरो बना दीजिए और सफिक्स को एक आगे ले जाइए, ठीक। और अगर प्रीफिक्स जीरो वाले इंडेक्स को पॉइंट नहीं कर रहा है तो मुझे सिंपली क्या करना पड़ता है वहां पे कि भैया प्रीफिक्स को कहां पे ले जाइए, LPS of prefix minus one, इस टाइप से। और लास्ट में रिटर्न क्या कर दूंगा, LPS of S dot size minus one, इस तरीके से मैंने इसको एग्जीक्यूट करवा दिया। तो इसको रन कर लेते हैं।
तो हमारे बेस टेस्ट केस पास, सबमिट करते हैं। 703 टेस्ट केसेस हैं और सारे के सारे हमारे पास हो चुके हैं। इस तरीके से हमने इस कोड को एग्जीक्यूट करवाया है। देखो ऐसा नहीं होता कि जब मैंने पहली बार किया, देखो आज ये मैंने इसको पहले क्लास से पहले स्टार्ट किया था, एक बार मैंने उस टाइम पे सॉल्व किया, एक बार मैंने पहले भी इसको बहुत टाइम सॉल्व किया है। तो अगर आप मेरे पहले के सॉल्यूशन देखोगे, देखो ऐसे दिखते थे, इतने बड़े, सेम सॉल्यूशन सेम कोड इतना बड़ा दिखता था। फिर जब मैंने इसको और बार सॉल्व किया होगा तो वो कुछ ऐसा दिख रहा होगा, ठीक। तो आप किसी भी मेथड से इसको एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। मैंने आपको सिंपलेस्ट मेथड बताया है इसको सॉल्व करने का, एलपीएस वाले को। अब आपका होमवर्क है कि भैया एक बार आप KMP algorithm को देख लेना, कल हम उससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद केएमपी का यूज और कहां कहां होता है वो भी कोड को हम एग्जीक्यूट करवा रहे हैं। चलो चलते हैं वीडियो की ओर वापस।
आज की वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा, तो यार इस चीज को अच्छे से देखना और होमवर्क में आप ये करना कि भैया एक बार KMP algorithm को देख लेना। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि भैया KMP algorithm जो स्ट्रिंग मैचिंग वाला एल्गोरिथम है उसको एक बार खुद से ट्राई करने की कोशिश करना, उसकी इंट्यूशन को समझने की कोशिश करना। नहीं होगा कल हम उस क्वेश्चन को कवर करेंगे और वो तो हमारे लिए बहुत ईजी होने वाला है कल, ठीक है। हाँ जी भैया, तो मिलता हूं आपको किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।